नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज रहे आज मैं आप लोगों को दिल्ली में एक नए किसम के भस्टाचार जो कोवीट के दौरन फैल रहा है उसकी असलियत बताऊँ ये भस्टाचार है दिल्ली सरकार और प्राइवेट हस्पेटलों की बीच मिली भगत का दोस्तों हो ये रहा है कि दिल्ली सरकार ने कोवीट के दौरन औक्सीजन बेड और आईसीओ की संख्या इतनी नहीं बढ़ाई जितने की मरीज थे और इसका फैदार सीधे-सीधे तोर पे प्राइवेट और छोटे नर्सिंग होमों ने उठाया इसमें हो क्या रहा है जिस नर्सिंग होम का दिन का आईसीओ का किराया छे से साथ हजार रुपे था उसने सिफ ऑक्सीजन बेड देने के लिए कोवीट के दौरान एक-एक मरीज से एक-एक दिन का पचास से साथ हजार रुपे चार्ज किया अब एक बात बताईए एक गरीब आदमी अगर किसी नर्सिंग होम या प्राइवेट होस्पिटल में जा रहा है वो सिफ ऑक्सीजन बेड के लिए पचास से साथ हजार रुपे रोज के देगा और उसका मरी जगर चार-पास दिन तक भरती रहता है तो तीन से चार लख अब आधमिट हुए एक तरीक को उनकी मिलते हो गई सिर्फ तीन दिन के बीच का उनके हास्पिटल का बिल एक लख नबभे हजार रुपए आया अब आप मेरे को बताईए सिर्फ ऑक्सीजन देने के लिए एक लख नबभे हजार रुपे का तीन का बिल कोई कैसे सहेगा सर वोई बातो बातो में उसी हॉस्पिटल के एक स्टाफ ने मेरे को बताया कि आशिवान नर्सिंग होम के द्वारा हर साल उस एरिया के विधायक जो आम आदमी पार्टी के हैं श्री महंदर यादर जी को लाखों रुपे का चंदा दिया जाता है इस वज़े से दिल्ली सरकार का स्वास्तमंत तराले इस टाइप के नर्सिंग होम के खिलाब कोई एक्शन ने लेता सर एक बात बताईए पहली बात तो आपने उत्तम नगर विकासपुरी और द्वार का यो तीनों लगी-लगी विधायन समाये हैं इनमें कोई कोविट के सेंटर का इंतिजाम ने किया यहां के 25 लाख लोगों को आपने मरता हुआ छोड़ दिया जब यह लोग अपने रिष्टेदारों को लेकर के एरिया के नर्सिंग होम्स और प्राइविट हस्पिटल्स में गए तो वहां पे पैसे को लेकर के लूट मची हुई है और दिल्ली सरकार का स्वास्त मंतरा ले कुछ नहीं कर रहा है सर क्या इसके लिए भी हम मोदी सरकार को जब्मेदार मानेंगे इसके लिए भी क्या आप बीजेबी को दोशी मानेंगे स्वास्त मंतरा ले तो दिली सरकार की responsibility है न सर आप बताए तीन दिन का hospital का बिल 2-5 लाक रुपे कोई आम आदमी कैसे देगा यही आम आदमी आपको vote देके जिताता है और सर इन ही आम आदमी की खुन पसेनी की कमाई आज private hospital और nursing हो मोदरा लूटी जा रही है इतना के रहा है तो सर ICU beds का नहीं है जितना oxygen का ले रहे है और facilities के answer हुआ oxygen नहीं रहती है oxygen cylinder भी हमें arrange करना पड़ता है remedy receiver के injection हो की भी black marketing हो रही है पहले तो 2-2 लाक रुपे के bill दीजिए फिर 25-30,000 रुपे black market से remedy receiver खरी दिए सरी आम आदमी कहां से उठाएगा खर्चा सौस्त मंत्री हमारे क्या कर रहे है वो सिब दौरा करते हैं दिखाते हैं कि हैं 500 बेट का covid care center खोल रहे हैं 50 बेट का खोल रहे हैं 1000 बेट का खोल रहे हैं सद धरातल पे आप मेरे को सच में बताइए जवाब दीजिए इस बात का कि उत्तमनेकर विकासपुरी और द्वारका विधान सभाव में तहां का covid care center खोले हैं यहां के 25 लाख लोग तहां जाएंगे कहीं पे भी आपने 500 बेट का भी कोई covid care center नहीं खोला और private hospital हमारे को लूट रहे हैं पहले हम अपने लोगों को खोई उसके बाद हम लाखो रुपे का hospital का बिल चुका हैं आपको पता है लोग अपने घर बेच रहे हैं अपने गहने बेच रहे हैं रोड पे आ गए हैं पहले तो वैसे ही lockdown में सब के धंदे और रोजगार पे उपर आफ़त आई हुई है उसके उपर से हम लाखो रुपे का बिल कहां से देंगे सर इसलिए आपको चुनके भेजा गया है आप अपने publicity करने के लिए 5000 रुपे आटो वाल टेक्सी वालों को भेज रहे हैं लेकिन कभी आपने सोचा है वो गोलगप्पे वाला वो चार्ट वाला वो ठेले वाला वो उन लोगों का क्या होगा सर वो इधर से उधर नहीं जाते आटो पे तो आपकी publicity हो जाती है पोस्टे चिपक जाते पूरे दिल्ली में आटो टेक्सी पे तो आप उनको पेंशन दे रहें 5000 की बाकी लोगों का क्या सर hospitals में लोगों किसे लूटा जा रहा है सर मर रहे हैं लोग और आपके स्वास्त मंतरी वहाँ पे बैठ करके दौरे दौरे दिखा रहे है आपके इंद्र सरकार के उपर इंजाम लगाते कि आज कोवीड में सारे लोग मर रहे हैं क्या सो रही है पहले हम अपने को खो रहे हैं उसके बाद अब हम रोड पे आ जाए ये चाहते हैं आप महंदर यादा पूरे एरिया में कभी भी नजर नहीं आते कोवीड के दौरान कि हो कहा क्या क्या रहे है ये आपके लोगों की तियारी है सब माफ करिएगा हम आपके सपोर्टर थे लेकिन अब नहीं जब जमीनी हालात को देखा आपने पिता जी को मैंने खोया उसके बाद से बिल्कुल मेरे को आप पे भरोसा नहीं है आपसे हवा हवाई बाते कर रहे हैं प्रावेट हॉस्पिटलों के साथ बैट करके मिल बाट के खा रहे हैं और दिल्ली को मरतावा छोड़ रहे हैं सर दिल्ली की जनता माफ नहीं करेगी आपको कभी नहीं कर सकती धन्यवाद